दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, हम कोई भी स्ट्रीम से हो, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, इंजीनियरिंग, हम सबके पास एक कॉमन चीज़ है और वो है पैसा। हम सब पैसा कमाते हैं, बट पैसा कमाने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है पैसे को मैनेज करना, जिसमें मेजॉरिटी ऑफ अस फेल्स। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि हमारी मंथली इनकम फिफ्टी थाउजेंड होती है, पर हमने सिक्सटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड का खर्चा कर लिया होता है और ये पॉसिबल है B N P L, credit card and postpaid card के वजह से। तो आप जो भी इनकम बना रहे हो उसको एक प्रॉपर वे में प्लान करके यूज़ करो ताकि आप आपके financial future को सिक्योर कर सको। नमस्ते नमस्ते, मुझे पता है कि पैसा बचाना और इन्वेस्ट करना कोई खाने का खेल नहीं और इसलिए हम इससे दूर भागते, लेकिन अब नहीं। मैं हूँ Brahmi Kapasi और मैं आपको हेल्प करूँगी finances मैनेज करने, इन्वेस्टमेंट के लिए रिसर्च करने और अपने पैसे को बेटर वे में ग्रो करने में। तो अब बिल्कुल देर मत करिए, आज ही चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फाइनेंशियल गेम को स्ट्रॉन्ग करिए। आज के इस वीडियो में हम पांच सिंपल स्टेप्स में फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे जो across all field, all streams, all age काम आएगा। तो ये वीडियो उन सब के लिए जो फाइनेंशियली प्लानिंग करना चाहते हैं ताकि वो अपने financial future को सिक्योर कर सके। तो चलो शुरू करते हैं। स्टेप वन, आपके फाइनेंशियल गोल्स आपको क्लियर होने ज़रूरी है। पर फाइनेंशियल गोल क्या होता है ब्राह्मी? मान लो आप Mumbai to Goa road trip plan कर रहे हो तो आपको पता होता है कि कहाँ से स्टार्ट करना और आपका डेस्टिनेशन क्या है। सेम वे जब आप फ्लाइट बुक करते हो तो आपको from which city to which city पता होता है। अगर एक भी मिसिंग है तो आप बुकिंग नहीं कर पाओगे। सेम होता है फाइनेंशियल गोल, आपको पता होना चाहिए आपके पास क्या-क्या सोर्स है, पैसे आ रहे हैं, that is your income, और उस इनकम का गोल क्या है। फॉर एग्जाम्पल, आपको नया घर लेना है अगले तीन साल में, या फिर आपको वर्ल्ड टूर पे जाना है आपके स्पाउस के साथ इन नेक्स्ट थ्री ईयर। ये तो हुए बड़े-बड़े गोल्स। छोटे-छोटे गोल्स भी हो सकते हैं, लाइक फिफ्टी थाउजेंड स्कूल की फी भरनी है अपने बेटे की इन नेक्स्ट वन मंथ, यानी आपका जो भी पैसा आ रहा है उसको आपको डिवाइड करना होगा बेसिकली तीन गोल्स में। शॉर्ट टर्म गोल जहां आपको इमीडिएट पैसा लगेगा, mid term goal and long term goal, और उस बेसिस पे आप इन्वेस्टमेंट करोगे। Step two, budgeting. Just like आप मुंबई टू गोवा के लिए रोड ट्रिप प्लान करते हो तो पहले ही पेट्रोल पंप्स कहाँ कहाँ पर है, hotels, best place for dinner, sightseeing के लिए बेस्ट प्लेस, ये सब डिसाइड और डिस्कस करते हो अपने फ्रेंड्स या फैमिली के साथ। वैसे ही आपको budgeting करनी होती है आपके पैसों के लिए। फॉर एग्जाम्पल, आपका मेन सोर्स ऑफ इनकम आपकी कॉर्पोरेट जॉब से आता है, फिर आपने फ्लैट रेंट पे दिया उससे कुछ पैसा आता है, आप साइड बिजनेस करते हो उससे कुछ पैसा आता है। तो मान लो टोटल सब मिला के आपके पास एक लाख रुपया हर महीने आता है, तो इसमें से आपको 50, 30, 20 में पैसा डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। That is 50 percent, that is fifty thousand rupees आपको मेन खर्चे के लिए, like E M I, card payment, groceries, electricity, जो हर महीने के आपके नीड्स है। 30 परसेंट आप अपने शौक के लिए रखोगे, like watching a movie, shopping, dining out, anything you like. आपके वांट्स के लिए आपको थर्टी थाउजेंड रखने होंगे। और ट्वेंटी परसेंट कंपलसरी है आपको हर महीने इन्वेस्ट और सेव करना होगा, जो आपके फ्यूचर को सिक्योर करेगा। Step three, emergency fund. Emergency fund होता क्या है? क्या ये सिर्फ मेडिकल इमरजेंसी के लिए होता है? अब बिग नो। मेडिकल इमरजेंसी के अलावा काफ़ी सारे इमरजेंसी सिचुएशंस आती है। लाइक अभी आप देखते रहोगे आईटी इंडस्ट्री में काफ़ी ले ऑफ्स हो रहे हैं, तो जिन जिन की जॉब्स चली जाती है उनको नेक्स्ट टू थ्री मंथ्स या नेक्स्ट जॉब मिलने तक का सर्वाइवल पैसा तो चाहिए। तो हो गई ना ये एक इमरजेंसी सिचुएशन। वैसे ही मान लो आप लॉन्ग ड्राइव पे गए हो अपनी न्यू गर्लफ्रेंड के साथ या बॉयफ्रेंड के साथ और आपकी कार का एक्सीडेंट हो जाए या कार ख़राब हो जाए, तो उसके लिए भी आपको इमीडिएट पैसा लगेगा, क्योंकि कार तो रिपेयर करवानी पड़ेगी। काफ़ी सारे ऐसे इमरजेंसी सिचुएशंस आती है और इसके लिए आपको मेक श्योर करना है आपका जितना मंथली एक्सपेंस है उसका six times, that is six months का एक्सपेंस आपको साइड में रखना है। अगर आपके मंथली एक्सपेंसेस थर्टी थाउजेंड है तो into six that is one lakh eighty thousand आपको इमरजेंसी फंड रखना होगा। ये पैसे आप डेट फंड या डेट सिक्योरिटीज में रख सकते हो या इवन सेविंग्स अकाउंट में रख सकते हो। स्टेप फोर, रिटायरमेंट प्लानिंग। हमें कितना भी लगे रिटायरमेंट दूर है, पर रिटायरमेंट के लिए पैसा बचाना आज से शुरू करना होगा। आप इन्वेस्ट कर सकते हो एनपीएस या रिलेटेड स्कीम्स में, ताकि आप आपके रिटायरमेंट लाइफ को अच्छे से एंजॉय कर सको। इसके लिए आपको जमा करना होगा आपके एनुअल इनकम का 25 times plus consider inflation. For example आपका एनुअल एक्सपेंसेस सात लाख रुपया into twenty five that is one point seven five crore आपको लगेंगे विदाउट इन्फ्लेशन। तो इसके लिए आप एवरी ईयर टेन परसेंट बढ़ा सकते हो फॉर योर रिटायरमेंट कॉन्ट्रीब्यूशन, ताकि आप इन्फ्लेशन को बीट कर सको। Step five, invest invest invest. हमने स्टेप वन में ही सीखा कि हमने फाइनेंशियल गोल्स को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करना चाहिए, short term, mid term and long term, और उस हिसाब से हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। फॉर एग्जांपल शॉर्ट टर्म के लिए हम लिक्विड फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, मिड टर्म के लिए बैलेंस फंड में और लॉन्ग टर्म के लिए इक्विटी पिक कर सकते हो। अब जब भी भी इन्वेस्ट करो सारा पैसा एक ही सेक्टर में मत इन्वेस्ट करना या एक ही एसेट क्लास में मत इन्वेस्ट कर देना। आपको आपके फंड को रिस्क एपेटाइट के हिसाब से इन्वेस्ट करना होगा। अगर आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हो इक्विटी में इन्वेस्ट करो, और इक्विटी में कितना परसेंट आपको इन्वेस्ट करना चाहिए ये डिपेंड करता है आपकी एज पर।
So 100 minus age rule आपको फॉलो करना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं 30 इयर्स की हूँ तो 100 minus thirty that is 70 percent पैसा मैं इक्विटी में इन्वेस्ट करूँगी और ग्रेजुअली जैसे मेरी एज बढ़ेगी इक्विटी एक्सपोजर कम होगा और डेट पोर्शन बढ़ते जाएगा मेरे पोर्टफोलियो में। तो ये थे पांच स्टेप्स जिससे आप आपके financial future को सिक्योर कर सकते हो। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप सिर्फ बारह हज़ार रुपये पर महीने से इन्वेस्टिंग कैसे शुरू कर सकते हो। So stay tuned and subscribe to my channel for more such update. और मुझे बताओ कि आपके गोवा के प्लान कितने बार कैंसिल हुए हैं?